नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। NIT Patna में गैर शैक्षणिक पदों पर निकली भर्ती, तेजी से बढ़ रही है गर्मी की मार। 26-27 मार्च को नालंदा दौरे पर जाएंगे सीएम नीतीश। दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बने पीएम मोदी। आ रहा है एक और चक्रवाती तूफान, पहुंचा बंगाल की खाड़ी के करीब। अब चले बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। NIT Patna में गैर शैक्षणिक पदों पर निकाली गई रिक्तियां। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान NIT Patna ने गैर शैक्षणिक पदों के लिए भर्ती के लिए आवेदन की मांग की है। भर्ती के लिए जारी अधिसूचना के अनुसार रजिस्ट्रार, डिप्टी रजिस्ट्रार और असिस्टेंट रजिस्ट्रार के 4 और टेक्निकल असिस्टेंट और जूनियर असिस्टेंट के 38 पद पर भर्ती के लिए आवेदन की मांग की गई है, जिसके तहत ही अब इच्छुक और योग्य उम्मीदवार NIT Patna की आधिकारिक वेबसाइट nitp.ac.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। आवेदन जमा करने की आखिरी तारीख 23 मार्च 2022 है। वहीं आवेदन शुल्क जमा करने की आखिरी तारीख 22 मार्च है। ऑनलाइन आवेदन का प्रिंट आउट 31 मार्च 2022 तक NIT Patna के रजिस्ट्रार ऑफिस में जमा करना होगा। तेजी से बढ़ रही है गर्मी की मार। बिहार में गर्मी तेजी से बढ़ता जा रहा है। मार्च के महीने में जिस तरह से तापमान बढ़ रहा है उसने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। राजधानी पटना सहित राज्य के ज्यादातर जिलों में अधिकतम तापमान में काफी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। कई जिलों में तापमान तो 40 के करीब पहुंच गया है। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में भी हालत ऐसे ही बने रहेंगे, यानी गर्मी से राहत मिलने के कोई आसार नहीं है। मौसम विभाग की माने तो अगले 2 से 3 दिनों में राज्य में और ज्यादा गर्मी बढ़ने के आसार है और 40 डिग्री के पार तापमान जा सकता है। 21 मार्च के बाद लू चलने की संभावना तक जताई जा रही है। बिहार में फिर से जहरीली शराब पीने से गई 5 लोगों की जान। बिहार सरकार भले ही बिहार में शराबबंदी कानून को लागू करवाने में दिन रात लगी हो, लेकिन इस कानून की सच्चाई क्या है इस बात से आप भी बखूबी वाकिफ होंगे। हालांकि नीतीश सरकार भले ही लोगों से शराब का सेवन नहीं करने की अपील कर रही हो, लेकिन कुछ लोग सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। बीते दिन भी ऐसा ही माहौल देखने को मिला, जिसके तहत ही भागलपुर के नाथनगर इलाके में जहरीली शराब पीने से 5 लोगों की जान चली गई है, जबकि कई लोग बीमार हैं जो अस्पताल में भर्ती हैं। यह घटना विश्वविद्यालय थाना क्षेत्र की है। साहिबगंज मोहल्ले में 4 लोगों की जहरीली शराब पीने से जान चली गई है। एक मृतक विनोद रॉय की पत्नी ने बताया है कि होली के दौरान उनके पति ने शराब पी ली थी। जानिए कब से शुरू हो रही है चैत्र नवरात्रि। होली खत्म होने के साथ ही अब श्रद्धालुओं को चैत्र नवरात्र का इंतजार है। सनातन परंपरा से चैत्र शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से चैत्र नवरात्रि की शुरुआत होती है। साल भर में 4 नवरात्रियां होती हैं। इनमें 2 नवरात्रि प्रत्यक्ष और 2 नवरात्रि गुप्त होती है। नवरात्रि में 9 दिन तक मां दुर्गा के विभिन्न 9 स्वरूपों की पूजा की जाती है। देवी की भक्ति का प्रतीक माना जाता है, जिसकी शुरुआत अब बस कुछ ही दिनों में होने वाली है। जानकारों की माने तो साल 2022 में चैत्र नवरात्रि का पर्व 2 अप्रैल 2022 से शुरू हो रहा है। भारत में शैव और वैष्णव के अलावा शाक्त परंपरा भी एक मत रहा है। शाक्त परंपरा ने शक्ति को ही ऊर्जा और प्रकृति का स्वरूप माना है। इसी शक्ति के कारण ब्रह्मांड संचालित होता है।
एलजेडी और राजद के विलय पर भाजपा ने कसा तंज। Sharad Yadav की पार्टी का लालू प्रसाद यादव की पार्टी में विलय की खबरें सामने आई है। इसी कड़ी में Sharad Yadav की पार्टी का लालू प्रसाद यादव की पार्टी में विलय को लेकर भाजपा ने तंज कसा है। भाजपा प्रवक्ता रामसागर सिंह ने कहा है कि ये समाजवाद का चोला पहनने वाले दो पारिवारिक पार्टियों का विलय है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार Sharad Yadav अपने बंगले को बेचने और अपनी बेटी को राजनीति में स्थापित करने के लिए ये विलय कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ राजद पहले ही परिवार के लिए राजनीति करती आई है, मॉल बचाने के लिए राजनीति करती आई है। इसके साथ ही ऐसी पार्टियों को पहले ही जनता ने खारिज कर दिया है। आगे भी ऐसी पार्टियों की राजनीति पर जनता ताला लगाएगी। 26-27 मार्च को नालंदा दौरे पर जाएंगे सीएम नीतीश। इन दिनों मुख्यमंत्री नीतीश लंबे अरसे के बाद अपने संसदीय और गृह जिले का लगातार दौरा कर रहे हैं। इस कड़ी में सीएम 26 और 27 मार्च को फिर से नालंदा जिले के दौरे पर जाएंगे, जहां पर ही सीएम लोगों से मुलाकात करेंगे और उनकी शिकायतें भी सुनेंगे। मुख्यमंत्री 5 बार सांसद यहां से रह चुके हैं और 2 बार विधायक भी, लेकिन जब से बिहार के मुख्यमंत्री की कुर्सी उन्होंने संभाली है, उसके बाद इस तरह का दौरा पहली बार देखने को मिल रहा है। विधानसभा सत्र चलने के बावजूद मुख्यमंत्री अपना जनसंपर्क कार्यक्रम चला रहे हैं। हालांकि आपको बता दें कि इस दौरान सीएम नीतीश वैसे इलाके में जाएंगे जहां जनसंपर्क अभियान नहीं चला है, उन क्षेत्रों में लोगों से सीएम मिलेंगे और उनकी शिकायत भी सुनेंगे। भाजपा के वरीय नेता ने Mukesh Sahni को बताया पाप धोने के उपाय। भाजपा और Mukesh Sahni के बीच की लड़ाई इन दिनों जग जाहिर है। हालांकि अभी तक दोनों में से किसी ने आधिकारिक रूप से अलग होने का निर्णय तो नहीं लिया है, लेकिन दोनों के मनभेद अब साफ नजर आने लगे हैं। इस बीच अब भाजपा ने सीएम नीतीश कुमार के मंत्री Mukesh Sahni को अपने पाप धोने के लिए प्रायश्चित करने का सुझाव तक दे दिया। इसके साथ ही उन्होंने ये कैसे करना है इसकी जानकारी भी दी है। बिहार भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष और मुजफ्फरपुर से भाजपा के सांसद अजय निषाद ने कहा है कि उन्हें अब अपने प्रत्याशी को चुनावी मैदान में उतारने की जगह एनडीए प्रत्याशी बेबी कुमारी के लिए काम करना चाहिए। जनसंपर्क शुरू कर उनके लिए वोट मांगनी चाहिए। Sharad Yadav ने तेजस्वी यादव को बताया बिहार का भविष्य। Sharad Yadav और राजद के विलय की खबरों के बीच आज Sharad Yadav ने खुद मीडिया से बातचीत की। साथ ही उन्होंने तेजस्वी को बिहार का भविष्य बताया है, जिसके तहत ही उन्होंने मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कि ये विपक्षी एकजुटता का पहला कदम है। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय स्तर पर विपक्षों को एकजुट किया जाएगा तभी भाजपा को हराया जा सकता है। वहीं उन्होंने बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के बारे में कहा कि तेजस्वी बिहार का भविष्य है, उन पर पूरा विश्वास है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Sharad Yadav जदयू के बड़े नेता रह चुके हैं। बिहार में जदयू का महागठबंधन से अलग होने के बाद Sharad Yadav जदयू से बगावती रुख अख्तियार कर चुके थे। एजुकेशनल कंसल्टेंट इंडिया लिमिटेड ने निकाली रिक्तियां। एजुकेशनल कंसल्टेंट इंडिया लिमिटेड ने सलाहकार, वरिष्ठ सलाहकार, प्रधान मुख्य सलाहकार के कुल मिलाकर 25 पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास स्नातक, पीजी, एमबीए, पीजीडीएम, बीटेक या समकक्ष कोई डिग्री होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख 31 मार्च 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट www.edcilindia.co.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए URL से जाकर ले सकते हैं।
देश में पटरी पर लौट रहा संपत्ति बाजार। देश में किफायती घरों को बढ़ावा देने के प्रयास में केंद्र सरकार लगातार काम कर रही है, जिसके बाद इसके फ्लैटों की वार्षिक बिक्री के साथ ही आपूर्ति में भी वृद्धि दर्ज की गई है। Online real estate brokerage firm PropTiger.com की रिपोर्ट में यह जानकारी सामने आई है। PropTiger.com ने आंकड़ों में इस बात का खुलासा भी किया है। पेश किए गए आंकड़ों के अनुसार भारत के 8 प्रमुख हाउसिंग बाजारों में कुल घरों की बिक्री का 43% हिस्सा 45 लाख रुपए के मूल्य वर्ग के अंतर्गत था, जो कि भारत में कुछ घरों की खरीद पर सरकार द्वारा मिल रही सब्सिडी का लाभ उठाने के लिए आवश्यक है। आ रहा है एक और चक्रवाती तूफान, पहुंचा बंगाल की खाड़ी के करीब। जल्द ही एक और चक्रवाती तूफान भारत के कई इलाकों में दस्तक देने वाला है। चक्रवाती तूफान असनी के रविवार या सोमवार को अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के तट पर पहुंचने का अनुमान है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बंगाल के दक्षिण पूर्व खाड़ी और उससे सटे दक्षिण अंडमान सागर पर निम्न दबाव वाले क्षेत्र के 21 मार्च के आसपास चक्रवाती तूफान में बदलने की आशंका है। इसको देखते हुए प्रशासन द्वीप समूह में स्थित से निपटने के लिए आवश्यक व्यवस्था कर रहा है, जिसमें निचले इलाकों से लोगों को निकालकर सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाना शामिल है। दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बने पीएम मोदी। प्रधानमंत्री की लोकप्रियता आज के समय में देश के साथ साथ विदेशों में भी खूब हो रही है। यही कारण भी है कि पीएम की लोकप्रियता में हर दिन के साथ बढ़ोतरी भी देखने को मिल रही है। इस बार भी ऐसा ही कुछ देखने को मिला। अमेरिका में मौजूद global leader approval tracker Morning Consult ने वैश्विक नेताओं की अप्रूवल रेटिंग जारी कर दी है। इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रेटिंग सबसे अधिक है और वो 77% अप्रूवल रेटिंग के साथ दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बने हुए हैं। 18 मार्च को मॉर्निंग कंसल्टेंट पॉलिटिकल इंटेलिजेंस ने अपने लेटेस्ट डेटा को जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि पीएम नरेंद्र मोदी की अप्रूवल रेटिंग 13 देशों के नेताओं में सबसे अधिक है। ये दिखाता है कि प्रधानमंत्री की लोकप्रियता कितनी अधिक है। श्रेयस अय्यर ने बताई अपनी favourite batting position. Kolkata Knight Riders ने आईपीएल 2022 की नीलामी में श्रेयस अय्यर को 12.25 करोड़ रुपए की मोटी रकम खर्च करके अपनी टीम में शामिल किया है। अय्यर को टीम के साथ जोड़ने के साथ ही टीम मैनेजमेंट ने उन्हें कप्तानी की जिम्मेदारी भी सौंपी है। 7 साल दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेलने वाले अय्यर ने 2020 में अपनी टीम को आईपीएल फाइनल में पहुंचाने में जीतोड़ मेहनत की थी। अय्यर ने केकेआर का कप्तान बनने के बाद पहली बार मीडिया से बातचीत की और इस दौरान उन्होंने कहा कि उन्हें नंबर 3 पर बल्लेबाजी करना पसंद है, मगर वो टीम के लिए किसी भी स्थान पर खेलने के लिए तैयार है। रणबीर कपूर की अपकमिंग फिल्म का लीक हुआ गाना। लव रंजन के निर्देशन में बन रही एक अनटाइटल्ड फिल्म लगातार सुर्खियां बटोर रही है। फिल्म में रणबीर कपूर और Shraddha Kapoor lead role play कर रहे हैं और ऐसा पहली बार होगा जब रणबीर कपूर और श्रद्धा कपूर सिल्वर स्क्रीन पर साथ नजर आएंगे। इस दोनों की जोड़ी दिल्ली में फिल्म का एक स्केड्यूल पूरा कर लिया है और सोशल मीडिया पर दोनों की डांस परफॉर्मेंस का एक क्लिप भी वायरल हो रहा है। रणबीर और श्रद्धा की ये वीडियो जो लगातार सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। उम्मीद है कि अगले साल सिनेमाघरों में ये फिल्म रिलीज होने वाली है। बता दें, वायरल हो रही वीडियो की तो ऐसा लगता है कि लव रंजन बहुत एपिक लेवल के इस गाने को शूट करने वाले हैं। देश भर में जारी है कोरोना के मामलों में गिरावट। देश भर में कोरोना के मामलों में गिरावट जारी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार पिछले 24 घंटे में कोरोना के 1761 नए मामले सामने आए हैं। 3196 लोग डिस्चार्ज हुए और 127 लोगों की जान गई है। जिसके बाद ही देश में कोरोना के कुल 4,30,07,841 मामले हो गए हैं। मौत का आंकड़ा कुल मिलाकर 5,16,479 हो गया है। सक्रिय मामलों की अगर बात करें तो देश में 26,240 सक्रिय मामले हैं 4,24,65,122 लोगों की कोरोना से रिकवरी हुई है। वहीं कल कोरोना के 2075 केस दर्ज किए गए हैं और 71 लोगों की जान गई थी। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है Chandan Kumar, Santosh Kumar, JK math Guru, Gautam Kumar, Zeenat Parveen, Rupesh Kumar, Amrita Pritam the art, Vikas Tiwari, Rajiv Kumar, Priya Yadav, Raviram. आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आपका सबसे लोकप्रिय नेता कौन सा है? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।